नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है भरगव दोस्तों आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ छोटे बच्चों का सेफटी किट का मतलब इसकेटिंग और साइक्लिंग के दोड़न आपके बच्चे सेफ रहे उसके लिए इसका इस्तेमल किया जाता है तो आज मैं आनबोकसिंग करने वाला हूँ मतलब आनपेकेजिंग करने वाला हूँ बच्चों का नी, अल्बो एंड हैंगर्ट जो ख्लिपकाट और एमाजन पे आसानी से मिल जाता है और इसका दाम है 300 रुपीज तो चलिए इसको खोलते हैं, मुझे ये पेकेज ऐसे ही रिसीब हुआ था, एक बेक के अंदर तो इसके अंदर क्या-क्या है आपको दिखा देता हूँ मैं, आज कल बच्चे जो चोटे बच्चे होते हैं 6 साल से नीचे का, वो हमेसा गिर्टे ही रहते हैं, और गिरने के बाद उनका नी छिल जाता है, हाब भी छिल जाता है और सायल आपके बच्चे के साथ भी ऐसा हो गया इसलिए आप ये वीडियो देख रहे हैं लेकिन आप इमजन नहीं कर पा रहे हैं ये प्रोड़क्ट अच्छा है की नहीं ये फिट होगा की नहीं तो इसलिए मैं ये रिव्यू वीडियो गना रहा हूँ ताकि आपको काम आये आखरी में आपको पता चल जाएगा कि ये काम का है की नहीं तो आपको पेकेज में 6 सापीस मिलेगा ये होगया नीगर्ड, ये अलबूगर्ड और ये हैंगर्ड और बताया गया है की 6 सल से 12 सल के बच्चों के लिए है लेकिन 6 सल से नीचे मतलब 5 सल के बच्चों को ये फिट होगा की नहीं आप देखने वाले हैं उससे पहले आपको दिखा देता हूँ इसका क्वालिटी कैसा है इसका क्वालिटी में बोलू तो बहुत ही खड़ाब है मतलब 300 रूपे के अंदर ऐसा ही क्वालिटी मिलेगा और इससे अच्छा आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं उपर में ये प्लास्टिक है, जो ज़रुदत नहीं था और फिचे में ये थोड़ा सा कुशन है लेकिन बहुत टाइक है और जो वहल्क्रो डिया है नॉर्मलसा वहल्क्रो है और ऐलस्टिक है यह हो गया elbow guard लेकिन elbow पे लगने से यह bend नहीं होता है बहुत ताफ है बहुत मजबूत है यह एक्सलि इसका ज़रूरत ही नहीं था ऐसे knee guard में भी वेसा ही है उपर में यह plastic का यह हिस्सा ज़रूरत नहीं था मतलब knee को bend करने में थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है उसके बाद यह हो गया hand guard यह hand guard का उपर में यह भी plastic लगा हुआ है यह plastic का भी ज़रूरत नहीं था तो quality wise 300 रूपे के अंदर ठीक ठाक ही है लेकिन सबसे जो ज़रूरी बात है और आप इसलिए इस वीडियो को देख रहे हैं कि आपके बच्चे को यह fit होगा की नहीं जैसे company ने बोला है कि यह 6 सल से 12 सल के बच्चों के लिए है तो अभी मैं इस product को एक 5 सल की बच्ची को पहना के दिखाता हूं तो आपको अंदाजा हो जाएगा तो यह वाला नीगर्ड है अभी मैं पहनने वाला हूं तो यह देखिए कितना बड़ा है मतलब 5 सल के बच्ची के लिए देखिए यह भी पहना देता हूं यह देखिए कितना बड़ा है आप इमाजन कर सकते हैं 5 साल के लिए इतना बड़ा लग रहा है तो 6 साल के लिए भी बड़ा ही होगा मतलब ये 12 साल के बच्चों के लिए हो सकता है तो ये जो elbow guard है इसको भी पहना के रिखते हैं ये रिखिए निकल गया है quality इतना खड़ाब है तो इसको निकल देता है एक को ही दिखाता हूँ आप हाँ हाठ का तो ये वला handguard अभी देखते हैं ये फीठ होता है कि नहीं तो देखिए handguard पहनने के बाद कुछ ऐसा हाल है कितना बड़ा है ठिक से उंग्लियों को मोर भी नहीं सकती है और उपर का देखिए एक दम लूज है और उपर में देखिए एक दम लूज है मतलब मुझे ही फीठ हो गया है तो क्या इसको खेड़ने के बाद बाप पहनेगा। तो 6 साल से 12 के बच्चों को कैसे फीठ होगा तो ये प्रॉड़ा क बहुत ही बड़ा है और मेरा ये अनेस्ट डीव्यू है तो कॉन्ट्लूजन ये है कि ये चोटे बच्चों के लिए नहीं है आपको product page में बोलेगा ये 6 साल के बच्चों के लिए हो जाएगा लेकिन नहीं ये 6 साल के बच्चों के लिए नहीं है ये 12 साल के बच्चों के लिए है लेकिन 12 साल का बच्चा तो कभी गिरता ही नहीं है तो क्या जरूरत मतलब ये सीज काम का नहीं है तो आपको कौन सा सेफटी गर्ड लेना चाहिए तो मैं recommend करता हूँ ये वाला ये वाला बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है मुझे अच्छा लगा आप इसे ले सकते हैं इसको खरेदने का best buy link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा और इसका unboxing देखने के लिए अभी उपड़ आर है link पर click कीजिए नहीं तो मेरे channel पर जाईए पता नहीं ये company ऐसा सीज क्यों बनते हैं उनको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए अगर बना ही रहे हैं तो थोड़ा सा अच्छा product बनाए थोड़ा सा comfortable बनाए ये बहुत hard है बच्चे इसको पहन के खेल नहीं सकते हैं company को ऐसा सीज बनाना चाहिए ताकि बच्चे उसको पहन के comfortable feel कर सके तो आसा कटा हूँ दोस्तो आपको आज का वीडियो काम का लगा अगर काम का लगा तो प्लीज लाइक और शेयर कीजेगा